पीलीभीत से सांसद वरुण गांधी का टिकट कटना तय माना जा रहा है। जी हां, बिल्कुल सही सुना आपने, क्योंकि सूत्र ये बता रहे हैं कि वरुण गांधी को बीजेपी इस बार पीलीभीत से उम्मीदवार नहीं बनाएगी। उनकी जगह पर अब कौन चुनावी मैदान में होगा और आखिर ऐसी क्या वजह है कि वरुण गांधी बीजेपी के टिकट पर चुनाव नहीं लड़ पाएंगे? बीजेपी ने उनका टिकट काट दिया है, ये करीब करीब डील फाइनल हो चुकी है। ये सब आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। और अगर अभी तक आपने News18 के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कीजिए, और ये वीडियो आपको कैसा लग रहा है, कोई सवाल आपका है तो कमेंट करके हमें जरूर बताएं। अब हम वापस वीडियो पर आते हैं कि वरुण गांधी, आपने देखा कि अगर हम पिछले कुछ सालों का उनका रिकॉर्ड देखें तो अपने विवादित बोल की वजह से सुर्खियों में रहे हैं। विवादित इस वजह से क्योंकि पार्टी लाइन से अलग होकर के वो बयान देते रहे हैं। न सिर्फ योगी सरकार के खिलाफ उन्होंने बयान दिया, बल्कि केंद्र सरकार के खिलाफ यानी कि मोदी सरकार के खिलाफ भी उन्होंने बयान दिया। यानी कि आप बीजेपी के सांसद हैं, बीजेपी के टिकट पर आपने चुनाव लड़ा, और आप एक तरीके से देखें तो मेनका गांधी जो लगातार पीलीभीत से सांसद रही हैं और पिछली दो बार से वरुण गांधी यहाँ से सांसद हैं। मेनका गांधी सुल्तानपुर से सांसद हैं, तो मेनका गांधी के बेटे हैं वरुण गांधी, जो उनकी विरासत को आगे बढ़ाते हुए नजर आते हैं, लेकिन वो अपनी ही पार्टी के खिलाफ बयान देते रहे हैं, जो कि ये संकेत देता है कि कुछ भी उनका पार्टी के साथ ठीक नहीं चल रहा है। और बीच में ऐसी भी खबरें थी कि वो समाजवादी पार्टी का दामन थाम सकते हैं, यानी कि समाजवादी पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ सकते हैं, हालांकि उनके लिए ऑप्शंस खुले रहेंगे। पर ऐसा क्या हो गया कि वरुण गांधी की अब बीजेपी में कोई जगह नहीं है, ये हम कह सकते हैं, क्योंकि ये सूत्र बता रहे हैं कि करीब करीब डील फाइनल हो चुकी है और बैठक में ये मोहर लग चुकी है कि वरुण गांधी पीलीभीत से चुनाव नहीं लड़ेंगे, यानी कि उनकी जगह पर यूपी सरकार के कद्दावर मंत्री, कैबिनेट मंत्री जितिन प्रसाद को टिकट मिलेगा। और बीजेपी एक ऐसी पार्टी है जो सांसदों को लेकर के, नेताओं को लेकर के सर्वे करवाती है, और ये फीडबैक आया है वरुण गांधी को लेकर के, ये फीडबैक आया है कि वो जनता के बीच में नहीं जाते हैं, पार्टी लाइन से इतर बयान देते हैं, पार्टी विरोधी गतिविधियों में शामिल रहते हैं, और बीच में उनकी बातचीत समाजवादी पार्टी से भी चल रही थी। ऐसे में हमने अभी तक देखा कि जो यूपी में लिस्ट आई उसमें सांसदों, मौजूदा सांसदों का यूपी में अभी तक टिकट नहीं कटा, लेकिन जो अब लिस्ट आने वाली है, जो बची हुई सीटें हैं, इसको लेकर के सस्पेंस बना हुआ था, खासकर वरुण गांधी को लेकर के कि उनका तो टिकट कट सकता है पीलीभीत से, और सुल्तानपुर से जहां से मेनका गांधी सांसद हैं उनकी सीट बदली जा सकती है, यानी कि उनको कोई और सीट दी जा सकती है जहां से वो चुनावी मैदान में रहेंगी। अब पहले से ऐसी खबरें थी, हालांकि बीच में खबरें ये आई थी कि वरुण गांधी को लेकर के अब आम राय बन चुकी है, उनको टिकट दिया जाएगा, लेकिन अब करीब करीब इस बात पर मोहर लग चुकी है कि वरुण गांधी पीलीभीत से चुनाव नहीं लड़ेंगे, बीजेपी उनको टिकट नहीं देने जा रही है। और हमने बीजेपी की इन दो लिस्टों में देखा है कि कई सांसदों का, मौजूदा सांसदों का टिकट कटा है। जो फीडबैक रहा है, जो लोगों से सवाल किए गए हैं, जो जनता की राय ली गई है, उसके आधार पर पार्टी ये फाइनल करती है। और अब तो चुनावों की तारीखों का ऐलान भी हो चुका है, तो कुछ समय का इंतजार और, और फिर औपचारिक ऐलान भी वरुण गांधी को लेकर के हो जाएगा।